Diwali की रात आग लगने से 50 प्रतिशत तक जलने के बाद Lok Nayak Jai Prakash अस्पताल में भर्ती कराए गए Rajesh Sahni के लापता होने का एक मामला सामने आया है। गायब व्यक्ति के मौसेरे भाई की याचिका पर हैरानी जताते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस को व्यक्ति की तलाश कर अदालत के समक्ष 30 नवंबर को पेश करने का निर्देश दे दिया है। न्यायमूर्ति की पीठ ने साथ ही दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी करते हुए सुनवाई 30 नवंबर तक के लिए स्थगित कर दी। अदालत के साथ ही दिल्ली सरकार, बाबू जगजीवन राम अस्पताल और LNJP अस्पताल से भी जवाब मांगा गया है। 24 अक्टूबर को आग जलने की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची मॉडल टाउन थाना पुलिस की पीसीआर टीम उनके भाई को लेकर पहले जहांगीरपुरी स्थित बाबू जगजीवन राम अस्पताल लेकर गई थी। यहां स्थिति को बहुत खराब बताते हुए LNJP अस्पताल में रेफर किया गया था। राजेश के जलने की सूचना मिलने पर उनकी मौसेरी बहन पहले 26 अक्टूबर को बाबू जगजीवन राम अस्पताल गई और वहां उन्हें जांच अधिकारी सब इंस्पेक्टर ने बताया कि उनके भाई को LNJP अस्पताल भर्ती कराया गया है और जब वह LNJP अस्पताल में पहुंची तो उन्हें बताया गया कि उनके भाई के नाम का कोई भी व्यक्ति यहां भर्ती नहीं हुआ है और ये वाली बात उनके लिए चौंकाने वाली थी। ऐसी ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Punjab Kesari.